गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स प्यारे बच्चों, आप सभी के थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के जो एग्ज़ाम है, वो डेट अनाउंस हो चुकी है। 19 फरवरी से आपके फिफ्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम है, जबकि एक मार्च से आपके थर्ड सेमेस्टर के एग्ज़ाम है। तो आपके एग्ज़ाम से पहले आपको रोल नंबर लेने होते हैं तो उस रोल नंबर में कुछ चेंजेज हुए थे, क्योंकि जो अभी आपके फ़र्स्ट, सेकंड और फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के एग्ज़ाम हुए थे तो उस टाइम जो आपको रोल नंबर दिया गया था, उसमें कुछ सब्जेक्ट जो थर्ड और फिफ्थ के थे, उनके सामने स्टार लगा हुआ था। तो बोर्ड ने जारी किया है कि जो स्टार वाले हैं, वो रोल नंबर आपको नहीं लेने, उनकी जगह जो चेंजेज है, जो डेट आई है, वो रोल नंबर आपको दोबारा से लेने हैं। तो जो आपके रोल नंबर है, इसके लिए नोटिस जो बोर्ड की तरफ़ से आया है कल, वो ये था कि issue of admit card for the board exam to be held with affected from 19 February. It is inform that new admit card shall be issued to the student for regular or reappear exam to be held with effected from 19 February by their respective institute. तो the student are advise to collect new admit card for this exam. तो सभी स्टूडेंट्स को एडवाइस दी जाती है कि वो नया एडमिट कार्ड अपना कॉलेज से कलेक्ट कर लें और आपको नया एग्जाम कार्ड जो लेना है, एडमिट कार्ड जो लेना है, वो क्यों लेना है, उसका रीजन आपको यहाँ पे समझना होगा कि it is intimated that the admit card issue to the reappear exam during 21 जनवरी से 8 फरवरी तक the star was shown against some of subject IDs. Exam of these subject mark as star are to be held in the next phase along with the regular reappear exam of third and fifth semester during 19 February to 6 March. Fresh admit card of such subject IDs mark as star in the previous issue admit card shall be issued to the student by their respective institute. Student are advised to collect new admit card for such subject. जो स्टार लगा हुआ था उसकी जगह उस सब्जेक्ट आईडी जो थी, जो सब्जेक्ट है आपका, उसके सामने उसकी डेट आएगी अब नए एडमिट कार्ड में कि वो किस डेट को पेपर होगा। तो सभी स्टूडेंट मंडे से अपना एडमिट कार्ड अपने इंस्टीट्यूट से रिसीव कर लें और ये ध्यान रखें कि आपके सब्जेक्ट के आगे उसकी डेट लिखी हो, उसके सामने स्टार ना हो। स्टार वाला एडमिट कार्ड एप्लीकेबल नहीं है, जिसके सामने डेट लिखी है वो एडमिट कार्ड आपको लेना है। तो ये जो इंस्ट्रक्शंस हैं ये स्टूडेंट्स को ध्यान में रखनी है और एडमिट कार्ड जब रिसीव करें तो इस चीज़ को ध्यान रखें कि उसमें स्टार मार्क नहीं हो, उसमें डेट दी हुई हो उस सब्जेक्ट की कि ये सब्जेक्ट इस डेट को एग्जाम परफॉर्म होना है। तो ध्यान रखें, स्टार वाला आपको एडमिट कार्ड नहीं लेना, आपको डेट वाला एडमिट कार्ड ही अपने इंस्टीट्यूट से लेना है। सभी बच्चों को एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, आपके एग्जाम बहुत अच्छे से हो। Once again best of luck for your coming exam. Thank you.